नमस्कार दोस्तों, साउथ कोरिया की मशहूर कार निर्माता कंपनी Hyundai इस साल भारत में अपनी कई खास कार्स को लॉन्च करने की तैयारियों में लग गई है। और दिलचस्प बात यह है कि भारत में कामयाबी की ऊंचाइयों को छू रहे माइक्रो SUV सेगमेंट में भी कंपनी अपनी नई गाड़ी को लॉन्च करने वाली है। कंपनी ने इस अपकमिंग माइक्रो SUV को Hyundai X कॉड नामक नेम दिया है। तो अगर आप अपने लिए दो लाख रुपए से भी कम कीमत वाली छोटी SUV खरीदने के बारे में सोच रहे हो तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। पर वीडियो शुरू करें, उससे पहले हम आपसे सिर्फ़ इतना ही कहना चाहेंगे कि प्लीज़ आप हमारे चैनल Real Auto News को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए। बता दें कि देश की मशहूर कार निर्माता कंपनी टाटा भी अपनी माइक्रो SUV लॉन्च करने वाली है, जिसका कोड नेम H2X रखा गया है और Hyundai AX का सीधा मुकाबला मारुति एस्प्रेसो और टाटा H2X से होने वाला है। कंपनी Hyundai X का concept model Geneva motor show 2020 में पेश कर सकती है, जहां इसका लुक, स्टाइल और फीचर्स के बारे में कुछ जानकारियां सामने ज़रूर आ सकती हैं। भारत में ये माइक्रो SUV पुरानी जनरेशन सेंट्रो के रिप्लेसमेंट के रूप में आएगी, ऐसी उम्मीद की जा रही है। इस कार को कंपनी अपने के वन प्लेटफॉर्म पर तैयार करेगी। जी हाँ, ये वही प्लेटफॉर्म है जिस पर नई सेंट्रो को तैयार किया गया है। इंजन की ओर ध्यान दें तो Hyundai AX में 1.1 लीटर का पेट्रोल इंजन मिल सकता है, जो कि 68 bhp की पावर और 99 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। ये इंजन 5 स्पीड मैनुअल और AMT gear box दोनों ही ट्रांसमिशन ऑप्शन से लैस होगा। आखिर में अब कीमत की अगर हम बात करें तो भारत में Hyundai AX concept की कीमत करीब एक लाख अट्ठासी हजार रुपए से लेकर चार लाख रुपए के बीच हो सकती है। तो दोस्तों, आपको Hyundai की ये माइक्रो SUV AX concept कैसी लगी, हमें कमेंट्स में जरूर बताइए और इस वीडियो को लाइक करने के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.